धोबी का गधा की कहानी धोबी का गधा स्टोरी, किसी एक गाउँ में एक धोबी अपने गधे के साथ रहता था। वह रोज सुबह अपने गधे के साथ लोगों के घरों से गंदे कपड़े लाता और उन्हें धो कर वापस दे आता। यही उसका दिन्भर का काम था और इसी से उसकी रोजी रोटी चलती थी गधा कई सालों से धोबी के साथ काम कर रहा था और समय के साथ साथ अब वह बुरा हो गया था बढ़ती उम्र ने उसे कमजोर बना दिया था जिस वजह से वह जादा कप्टों का वजन नहीं उठा पाता था एक दोपहर धोबी अपने गधे के साथ कपड़े धोने धोबी घार जा रहा था धूब तेज थी और गर्मी की वजह से दोनों की हालत खराब हो रही थी गर्मी के साथ साथ कपडों के अधिक वजन के कारण गधे को चलने में परेशानी हो रही थी वो दोनों घार की तरफ जाही रहे थे कि अचानक गधे का पैरलर खलाया और वहे गहरे गधे में गिर गया अपने गधे को गधे में गिरा देख धोबी घबरा गया और उसे बाहर निकालने के लिए जतन करने लगा बूरा और कमजोर होने के बावजूद गधे ने गधे से बाहर निकलने में अपनी सारी ताकत लगा दी लेकिन गधा और धोबी दोनों नाकाम्याब रहे धोबी को इतनी मेहनत करते देख कुछ गाउव वाले उसकी मदद के लिए पहुँच गए लेकिन कोई भी उसे गढ़े से बाहर नहीं निकाल पाया तब गाउव वालों ने धोबी से कहा कि गधा अब बूरा हो गया है इसलिए समझदारी इसी में है कि गढ़े में मिट्टी डाल कर उसे यही दफना दिया जाए थोड़ा मना करने के बाद धोबी भी इस बात के लिए राजी हो गया गाउव वालों ने फावरे की मदद से गढ़े में मिट्टी डालना शुरू कर दिया जैसे ही गढ़े को समझ आया कि उसके साथ क्या हो रहा है तो वह बहुत दुखी हुआ और उसकी आँखों से आंसु निकलने लगे गढ़ा कुछ देर चिल लाया लेकिन कुछ देर बाद वर्चुक हो गया अचानक धोबी ने देखा कि गढ़ा एक विचित्र हरकत कर रहा है जैसे ही गाव वाले उस पर मिट्टी डालते वह अपने शरीर से मिट्टी को नीचे गढ़े में गिरा देता और उस मिट्टी के उपर चड़ जाता ऐसा लगातार करते रहने से गढ़े में मिट्टी भरती रही और गढ़ा उस पर चड़ते हुए उपर आ गया अपने गधे की इस चतुराई को देखकर धोबी की आँखों में खुशी के आंसु आ गए और उसने गधे को गले से लगा लिया कहानी से सीख, बच्चों, धोबी का गधा कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि मुश्किल से मुश्किल परिस्थिती में भी आप अपनी बुद्धी का प्रयोग कर कठिनायों को पार कर सकते हैं